Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि बाइसिपिटल टेंडिनोपैथी को आइडेंटिफाई करने के लिए आपको किस तरीके से फिजिकल एग्जामिनेशन करना है, यानी किस फिजिकल टेस्ट के माध्यम से आप ये पता लगा सकते हैं कि पेशेंट को बाइसिपिटल टेंडिनोपैथी है या नहीं है। ज़बरदस्त वैल्यू एडिशन करेंगे, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हमारी एक सीरीज़ चल रही है फिजियोथेरेपी टेस्ट के ऊपर, जिसके अंदर हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन से फिजिकल टेस्ट करने से आपको कौन-कौन सी कंडीशन का आप पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं बाइसिपिटल टेंडिनोपैथी का पता कर-, लगाने के लिए आप कौन सा टेस्ट करेंगे। दोस्तों, बाइसिपिटल टेंडिनोपैथी का पता लगाने के लिए हम करते हैं Speed's Test. इसमें करना क्या होता है कि फिजियोथेरेपिस्ट और फिजिकल थेरेपिस्ट पेशेंट को ये इंस्ट्रक्ट करेगा कि उसको खड़े रहना है, अपने शोल्डर को फॉरवर्ड फ्लेक्स करना है, जिसमें एग्जामिनर फॉरवर्ड फ्लेक्शन को, शोल्डर के फॉरवर्ड फ्लेक्शन को रेजिस्ट करेगा। पर याद रहे, शोल्डर फॉरवर्ड फ्लेक्शन हो उसमें एल्बो एक्सटेंडेड रहना चाहिए, साथ ही आपका जो आर्म है वो सुपिनेशन में रहना चाहिए। जब पेशेंट का आर्म और एल्बो सुपिनेशन में हो और एल्बो एक्सटेंडेड में हो और पेशेंट जब फॉरवर्ड फ्लेक्स करेगा तो थेरेपिस्ट उसको उस मूवमेंट को रेजिस्ट करेगा। अगर ऐसा करते वक्त पेशेंट को बाइसिपिटल ग्रूव पर पेन होता है तो ये कंफर्म किया जाता है कि Speed's Test पॉजिटिव है और पेशेंट को बाइसिपिटल टेंडिनोपैथी है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताया कि किस तरीके से आपको Speed's Test करना है बाइसिपिटल टेंडिनोपैथी के लिए। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए, आपकी जो फीडबैक है नीचे कमेंट सेक्शन में देना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you for watching Physio Talk.